आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, PHYSICS और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
हेलो बच्चों, प्रश्न है हमारे पास, मिलिकन के तेल बूंद के प्रयोग में तेल की एक बूंद किसी वैद्युत क्षेत्र की अनुपस्थिति में अंतिम वेग के साथ गिरती है। जब एक निश्चित वैद्युत क्षेत्रलगाया जाता है और वातावरण में रेडियो सक्रिय पदार्थ रखा जाता है तो यह पाया जाता है कि उसी तेल की बूंद में देर देखे जाने पर अलग अलग अंतिम चालें v1, v2, v3 दिखती है। पहला ए, उसी वैद्युत क्षेत्र में बूंद की अंतिम चाल में परिवर्तन किससे आता है? मान लें कि बूंद का साइज और द्रव्यमान अपरिवर्तित रहता है। दूसरा बी, बूंद की अलग अलग अंतिम चालों उस पर कौन सा मुख्य प्रेक्षणआवेश के क्वांटमीकरण की ओर संकेत करता है? तो चलिए प्रश्न को शुरू करते हैं। ए वाले की बात करते हैं पहले। क्या होता है कि रेडियो सक्रिय स्रोत के कारण बूंद के चारों ओर वायु आयनित हो जाती है और इलेक्ट्रॉन मुक्त हो जाते हैं, इसलिए बूंद अधिक इलेक्ट्रॉन ग्रहण कर लेती है और इससे इसकी चाल में परिवर्तन होता है। अब बी का देखते हैं आंसर। जब बूंद बिना किसी वैद्युत क्षेत्र और रेडियो सक्रिय स्रोत के अंतिम चाल v0 से गिरती है तो बूंद का आभासी भार क्या होगा? W बराबर six pi eta R V naught. ये हो जाएगी हमारी पहली समीकरण। वैद्युत क्षेत्र से रेडियो सक्रिय स्रोत की उपस्थिति में बूंद एनी आवेश ग्रहण कर लेती है और यह अंतिम वेग v के साथ नीचे गिरती है। स्पष्टतः एन ई बराबर हो जाएगा W minus six pi eta R V के। यहां से हमें कितना प्राप्त हो जाएगा? समीकरण एक से हम W का मान इसमें रख देते हैं। अब इसमें सिक्स पाई ईटा आर को हम कॉमन निकाल लेते हैं, अंदर क्या रह जाएगा? V naught minus V. तो यहां से v zero minus we को अकेला कर लेते हैं तो हमें क्या प्राप्त होगा? एन ई ई बटे सिक्स पाई ईटा आर. यहाँ पर ई ई बटे सिक्स पाई ईटा आर स्थिरांक है, इसलिए we not minus we के मान विविक्त हैं, जहां v बराबर क्या हो सकता है? v1 हो सकता है, v2 हो सकता है, v3 हो सकता है आदि। तो यही होगा इसका सही उत्तर। उम्मीद है आपको इस सवाल का हल समझ में आया होगा। धन्यवाद।
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या Whatsapp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।